गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आज हम करने जा रहे हैं वैदिक Maths की कुछ ट्रिक्स रूल्स ऑफ divisibility कि देखो बच्चे टू हो गया थ्री हो गया फोर ऐसे नंबर्स के साथ आप डिवाइड करना इजी है आपको, कर लोगे, है ना? रूल पता है। लेकिन जो प्राइम नंबर्स हैं, जैसे कि seventeen nineteen twenty three seven eleven इनको कैसे डिवाइड करना है तो वो भी हम इस वीडियो में सीखेंगे, ठीक है? तो चलिए फ़र्स्ट रूल पे चलते हैं rule of divisibility of two. अगर हम टू को जितने भी ऐसे कौन से नंबर है जो टू के साथ डिविजिबल होंगे, जितने भी all the even numbers are divisible by two, जितने भी इवन नंबर्स होंगे वो किसके साथ डिविजिबल होंगे? टू के साथ। जिनका यूनिट डिजिट या क्या हो, एक कोई भी इवन नंबर, जैसे यहाँ पे टू है, टू एक क्या है? इवन नंबर, तो मुझे सीधा पता लग जाना चाहिए अगर नीचे डिविजिबल मुझे टू के साथ डिवाइड करना है तो मैं कह सकता हूँ ये पूरा का पूरा टू के साथ डिविजिबल हो जाएगा, रिमाइंडर ज़ीरो आ जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका जो यूनिट डिजिट है वो क्या है? इवन नंबर। यहाँ पे भी टू, यहाँ पे फोर, ठीक है। नेक्स्ट, चाहे कितना भी बड़ा नंबर हो, अगर वो इवन नंबर है तो वो टू के साथ डिविजिबल होगा, ठीक है। थर्ड, थर्ड का क्या है कि इफ़ जो भी आपके पास नंबर है, जैसे कि आपके पास नंबर है eight five two zero three, अगर इन डिजिट्स का सम किसके डिविजिबल होगा, इन डिजिट्स का सम अगर 18 के साथ डिविजिबल, थ्री के साथ डिविजिबल होगा, तो मैं क्या कह सकता हूँ कि ये पूरा का पूरा नंबर भी किससे डिविजिबल होगा? थ्री के साथ, ठीक है ना। देखो अब इतने बड़े नंबर को टेस्ट करना विदाउट, अगर मेरे पास ये ट्रिक नहीं होती तो मैंने क्या करना था, पहले टू के साथ, थ्री के साथ, फाइव के साथ, सिक्स, सेवन, है ना, सारे नंबर ट्राई कर लेने थे। मुझे क्या पता लगना है किससे डिविजिबल होगा ये। अगर मुझे ये ट्रिक पता होती कि ये किसके साथ डिविजिबल, ये ट्रिक पता होती कि थ्री के साथ डिविजिबल हो सकता है, है ना, इनके डिजिट्स का सम एटीन है जो कि थ्री के साथ डिविजिबल है, तो मैं बोल सकता हूँ ये नंबर भी थ्री के साथ डिविजिबल होगा। If sum of digits of a number is divisible by three, then number is also divisible by three. ये नंबर था, इनका सम किया थ्री के एटीन आया, एटीन जो है वो हमें मालूम है थ्री के साथ क्या है डिविजिबल, तो इसलिए ये ये नंबर भी मेरे मेरे पास क्या होगा, थ्री के साथ डिविजिबल। देखो यहाँ पे डिवीजन भी सॉल्व की गई है, आप इसको देख सकते हो, पॉज करके वीडियो देख सकते हो कि कैसे डिवीजन है ना, कैसे divisibility हुई है। चलिए नेक्स्ट रूल पे four, if last two digits of a number is divisible by four, अगर बच्चे कोई भी लास्ट, मान लो आपके आ, किसी भी नंबर के लास्ट टू डिजिट्स, जैसे कि मैंने अपनी मर्जी से लिए फोर एट फोर फोर, है ना, ये लास्ट टू डिजिट हैं, अगर ये फोर के साथ डिविजिबल हैं, अब ये लास्ट टू डिजिट क्या बने मेरे पास, फोर्टी फोर बने ना, फोर्टी फोर, फोर्टी फोर को अगर मैं फोर के साथ डिवाइड करूँ, फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, पूरी तरह डिविजिबल हो गए ना।
पूरी तरह डिविजिबल हो गया तो मैं बोल सकता हूँ कि ये पूरा का पूरा नंबर भी फोर के साथ क्या होगा? डिविजिबल। क्या रूल है हमारा? अगर if last two digits are divisible by four then the whole number is divisible by four. Example के तौर पे आप देख लो, यहाँ पे लिखी भी हुई है सेवन एट्टी। सेवन एट्टी में एट्टी है, एट्टी को मैंने जब डिवाइड किया फोर के साथ, एट्टी को फोर के साथ डिवाइड किया, फोर टू ज़ा एट, ज़ीरो ज़ीरो, फोर ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, पूरी तरह डिविजिबल रिमाइंडर ज़ीरो। तो मैं बोल सकता हूँ कि जो मेरा नंबर था seven eighty, it is also divisible by four. Next fifth, if the unit digit is zero और फाइव, बच्चे अगर आपके पास जो नंबर है उसका जो यूनिट डिजिट है वो या तो फाइव है या क्या है ज़ीरो, है ना। अगर यूनिट डिजिट ज़ीरो और फाइव है किसी भी नंबर का, कितना भी बड़ा नंबर हो, तो वो नंबर फाइव के साथ डिविजिबल होगा। ठीक है, वेरी इजी था ये तो। रूल लिखा हुआ है the unit digit is zero और five then the number is also divisible by five. Six, बच्चे सिक्स का रूल दे, दे, देखने से पहले हम ये देख लें कि सिक्स के फैक्टर्स क्या हैं, सिक्स को कैसे बना सकते हैं। Two into three, two into three is called six, two three ज़ा सिक्स। तो if a number is divisible by, is divisible by both two and three, then the number is also divisible by, divisible by six. ठीक है, अगर वो नंबर टू और थ्री दोनों से डिविजिबल हो गया तो मैं बोल सकता हूँ कि जो सारा का सारा नंबर है वो सिक्स के साथ डिविजिबल भी होगा। क्लियर है? अगर मैं एग्जांपल के तौर पर इसे समझूं तो कोई भी नंबर ले लो, जैसे कि थर्टी सिक्स ही ले लेते हैं। जो थर्टी सिक्स है वो टू के साथ डिविजिबल है, हाँ है। टू का रूल क्या था, जिसका यूनिट डिजिट क्या होगा, इवन। सिक्स क्या है, even number, then thirty six is divisible by two, two one ज़ा टू, थ्री टू ज़ा वन, सिक्स, टू एट ज़ा सिक्सटीन, पूरी तरह डिविजिबल। ठीक है, टू से डिविजिबल है और थ्री के साथ भी डिविजिबल होगा ये। थ्री वन ज़ा थ्री, सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू के साथ भी डिविजिबल है, थ्री के साथ भी डिविजिबल है, दोनों के साथ डिविजिबल है, तो मैं क्या बोल सकता हूँ, it is divisible by six, it is divisible by six.
अब देखो जो सेवन है but two three five six four यहाँ तक बच्चे कर लेते हैं कि हाँ भी रूल पता होता है। जो सेवन है इसका रूल बहुत कम बच्चों को पता है। तो इसका रूल क्या है, मान लो अगर आपके पास कोई नंबर है सेवन का रूल मान लो, एक मिनट वेट, एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पे एक नंबर ले रहा हूँ वन फिफ्टी फोर, 154। हमने क्या करना है, यहाँ पे जो फोर है, ठीक है, यूनिट डिजिट उठाना है, यूनिट डिजिट को मल्टीप्लाई करना है टू के साथ, ठीक है। बाकी बचा हुआ नंबर क्या है मेरे पास, फिफ्टीन। यूनिट डिजिट को टू के साथ मल्टीप्लाई करके माइनस कर देना है किसमें से, फिफ्टीन में से। तो क्या बना, फिफ्टीन माइनस फोर टू ज़ा एट, फिफ्टीन में से एट गए सेवन। तो मुझे बताओ जो सेवन है वो सेवन सेवन है वो सेवन के साथ डिविजिबल है या नहीं, पूरी तरह डिविजिबल है। तो मैं कह सकता हूँ ना कि जो 154 है वो भी मेरा किसके साथ डिविजिबल है, सेवन के साथ। और एग्जांपल लें 1078, ठीक है, 343, देख लो यहाँ पे भी यूनिट डिजिट उठाया एट, एट इंटू टू, इसको माइनस कर लेना है किसके साथ, क्या बचा है हमारे पास यहाँ पे 107। देखो क्या बना, 107 माइनस सिक्सटीन is equal to क्या आएगा, देखो 107 में से 16 को माइनस कर लो 191, क्या बचा 91। देखो जिनको तो सेवन कैलकुलेशन अच्छी है वो तो बोल देंगे हाँ अभी सेवन थर्टीन से डिविजिबल है, कटता है, है ना, थर्टीन सेवन से क्या होता है 91। अगर जिनको नहीं तो वो आगे यही रूल लगा सकते हैं इसके ऊपर। 91 है ना आपके पास, क्या करो यूनिट डिजिट उठाओ वन, वन इंटू टू, इसको माइनस कर दो किसमें, जो क्या बचा है nine, nine minus two is equal to seven, तो सेवन तो सेवन के साथ डिविजिबल है ही, ठीक है। ऐसे ही थ्री फोर्टी थ्री, थ्री नंबर उठाओ, थ्री टू दा, इसको मल्टीप्लाई कर दो, माइनस करो किससे, थर्टी फोर से, थर्टी फोर माइनस थ्री टू ज़ा सिक्स, क्या बचा ट्वेंटी एट, तो सेवन के टेबल पर ट्वेंटी एट आता है, सेवन फोर से ट्वेंटी एट। तो हम क्या रूल है, यूनिट डिजिट को टू के साथ मल्टीप्लाई करना है, जो नंबर बचेगा बाद में उसको उसमें से माइनस कर देना है। अब जो eight, divisibility rule of eight, it is quite similar to divisibility rule of four. क्या करेंगे हम, उस फोर में क्या था कि लास्ट वाले टू डिजिट देखने थे अगर वो फोर से डिविजिबल हैं। यहाँ पे हम क्या देखेंगे, if last three digits, last three digits are divisible by eight then number is also divisible by eight number is also divisible by eight example ली हुई है मैंने यहाँ पे three six two four last three digit क्या है हमारे पास? सिक्स टू फोर अब सिक्स टू फोर को डिवाइड करके देख लो आप। इसको मैं यहाँ पे कर लेता हूँ, वहाँ पे स्पेस नहीं थी। सिक्स टू फोर किसके डिवाइड किया? एट के साथ। एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स। और यहाँ पे क्या आएगा? सिक्स फोर, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर। देखो लास्ट थ्री डिजिट्स थे वो मेरे सिक्स ट्वेंटी फोर, ये डिविजिबल थे किसके साथ? एट के साथ डिविजिबल थे। रिमाइंडर ज़ीरो आ गया तो मैं बोल सकता हूँ डिविजिबल थे। तो मैं बोल सकता हूँ it is this number three six two four is also divisible by eight. सारा नंबर चेक करने की ज़रूरत हमें नहीं पड़ी ऐसे ट्रिक्स के साथ। सेवन नाइन टू कर लो check, seven nine two, eight nine ज़ा सेवेंटी टू, नाइन में से टू के सेवन टू, एट नाइन ज़ा seventy two, ninety nine, remainder zero. Last two last three digit are divisible by eight. तो मैं बोल सकता हूँ कि जो मेरा नंबर है one seven nine two is also divisible by eight. आप इसे डिवाइड करके देख सकते हो खुद, डिविजिबल बाय एट। ऐसे में पता क्या होगा, जो अगर आपको ये ट्रिक्स पड़े, आप, आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि हाँ अभी टू के साथ चेक कर लो, थ्री के साथ, फोर के साथ, फाइव के साथ। आप एट वंस गेस कर सकते हो कि ये नंबर एट से डिविजिबल होगा। ओके गुड। तो बच्चे नेक्स्ट पार्ट में हम इसके जो प्राइम नंबर्स हैं, जैसे कि जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिक्स हैं इलेवन, थर्टीन, सेवनटीन, नाइनटीन और ट्वेंटी थ्री, इसके रूल पढ़ेंगे कि इनके रूल ऑफ divisibility क्या है। Thank you.